नमस्कार दोस्तों, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको bulb को series और Parallel कैसे करते हैं ये कनेक्शन करके दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे bulb हैं और इनको हमें बिना होल्डर के सोल्डर करके वायर जोड़ना है और series में और Parallel में इसके कनेक्शन हम आपको करके दिखाएंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन घंटी भी दबा दें जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। ये देखिए दोस्तों, ये छोटे-छोटे वायर हम कर लेते हैं और छोटे-छोटे वायर करने के बाद इनको हम डायरेक्ट इनके ऊपर सोल्डर करेंगे जिससे हमारा ये होल्डर बच जाए। तो ये देखिए दोस्तों, ये दोनों तरफ से वायर हम छील लें इस टाइप से, और वायर छीलने के बाद दोस्तों हम इसको टिनिंग कर लेते हैं, टिनिंग कर लेते हैं, टिनिंग जिससे हमारा सोल्डरिंग अच्छे से जल्दी से हो जाए। ये इस टाइप से आप इसको सोल्डर भी कर सकते हैं। ये और दोस्तों bulb के होल्डर पर भी थोड़ा सा पेस्ट लगा लें इस टाइप से। ये देखिए, ये यहाँ ये वायर लगा लें, जितने भी bulb हैं सबके ऊपर इस टाइप से वायर लगा लें। तो इसमें हमारे होल्डर की बचत हो जाएगी और जो हमारी ये स्लीव है, स्लीव भी हम इनके ऊपर चढ़ा सकते हैं जिससे हमें करंट ना लगे। और या आप बिना स्लीव के भी इसके कनेक्शन कर सकते हैं। तो बल्बों की हम series में Parallel में लगाकर झालर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। सभी बल्बों को हम झूमर में, Parallel में और series में करके लगा देते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब ये सभी बल्बों के ऊपर वायर सोल्डर हो गया है। तो दोस्तों जब इनके ऊपर ये पूरा वायर सोल्डर हो गया है तो अब हम इसके आपको कनेक्शन दिखाते हैं। देखिए एक bulb के ऊपर ये दो कनेक्शन है, दो वायर हैं। ये, ये सब के ऊपर दो दो वायर लगे हुए हैं। तो दोस्तों bulb के ऊपर जो दो वायर लगे हुए हैं इनमें से एक एक वायर सबका ले लेना है और एक जगह ट्विस्ट कर देना है। ये देखिए सबको हम एक जगह ट्विस्ट कर देंगे, एक एक वायर लेकर bulb का एक जगह ट्विस्ट कर देंगे और फिर दूसरा वायर लेकर हम सबको एक जगह ट्विस्ट कर देंगे।
तो ये कनेक्शन हमारे इस टाइप से Parallel में हो जाते हैं। देखिए सबको हमने एक जगह ट्विस्ट कर दिया है। सर्किट में भी हमने आपको बना के दिखा दिया है कि कैसे हमें इसके कनेक्शन करने हैं। ये देखिए ये हमने सबको एक जगह ट्विस्ट कर लिया है और अब हम इनको सबको आपको टेस्ट करके दिखा देते हैं, जला के दिखा देते हैं। और अब हम इनको बिजली के बोर्ड में लगाते हैं। तो दोस्तों यहाँ आप दो वायर भी जोड़ सकते हैं और टेप लगाकर बिजली के बोर्ड में डायरेक्ट लगा सकते हैं। झूमर बना लो इसका, आप सीरीज में लगा लो। देखिए bulb इस टाइप से ये सारे जल जाएंगे।
आ रहा सही आ रहा।
ये Parallel में हमने जोड़े हैं और दो ये छोर हैं। देखिए इस टाइप से आप इनको ट्विस्ट करके bulb को जला सकते हैं। और अब हम आपको series connection करके दिखाते हैं bulb को series में कैसे जोड़ते हैं।
जोड़ना है ये भी आप
देखिए दोस्तों सभी bulb हमने आगे अलग-अलग कर लिए हैं।
ऐसे एक के बाद ऐसे जोड़ा, ठीक है, ऐसे
तो एक, एक bulb का एक कोना पकड़ा और दूसरे bulb का दूसरा कोना पकड़ा, इस टाइप से। देखिए इसको हम ये series, series बोलते हैं। series में हमने ये सारे bulb जोड़ दिए हैं और series में जोड़ने के बाद दो कनेक्शन ये बाहर निकले हैं।
ये Parallel होता है, ये series.
देखिए ये दोस्तों, और अब हम आपको एसी में इनको टेस्ट करा देते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारे पांचों bulb जल गए हैं। ये मान लीजिए series में इनमें सब में कम कम वोल्टेज आती है। तो दोस्तों इस टाइप से आप Parallel Aur Series में bulb को जोड़ सकते हैं, इनके कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। फिर मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।